हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी? Welcome back to our new video guys. आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं हमारे Free Fire के अंदर हमारा सबसे पहला लेजेंडरी इवोल्यूशन वेपन यानी draco AK return में कब तक देखने को मिलने वाली है गाइस। साथ में आपको बताएंगे आर्कटिक ब्लू बंडल हमारा इंक्यूबेटर से कहाँ गायब हो गया, पूरा इंक्यूबेटर ही उड़ा दिया गरेना वालों ने, तो कहाँ गया वो, कब तक वापस आएगा, क्या आर्कटिक ब्लू वापस आएगा कि नहीं, और आर्कटिक ब्लू आपको फ्री का कैसे मिल सकता है ये भी बताएंगे। एक चैंपियंस इवेंट जो हमारा चल रहा है गाइस टूर्नामेंट, उसमें आपको फ्री के रिवॉर्ड्स कैसे मिलने वाले हैं ये भी बताने वाले हैं, और साथ में आपको कुछ आने वाले नए बंडल्स भी दिखाने वाले हैं। तो काफ़ी कुछ यार आज नए नए अपडेट्स और इवेंट्स के साथ आज की वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले लाइक कर देना गाइस, लाइक टारगेट आज की वीडियो को रहने वाला है पूरे आठ हज़ार यानी एट थाउजेंड लाइक्स का। फटाफट से जाओ और इस वीडियो को लाइक मार दो यार, साथ में Subscribe भी कर देना। Subscribe करके जो बेल आइकन है ना उसके साइड में भाई उसको भी ऑल पे सेट कर देना, वरना नोटिफिकेशन नहीं आएगा और दोनों का ही नुकसान होगा, आपका भी और मेरा भी। और भाई वीडियो पसंद आए, थोड़ी और अच्छी लगती है आपको, शेयर करने लायक लगती है तो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ भाई। तो सबसे पहले यार वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट से और बता देते हैं आपको हमारे आने वाले कुछ नए बंडल्स के बारे में, लेकिन एक छोटे से इंट्रो के बाद।
That's my best friend. That's my best friend.
तो शुरुआत करते हैं हमारे इन दोनों नए बंडल्स के साथ गाइस। ये वाला बंडल मैं आपको ऑलरेडी एक बार दिखा चुका हूँ, दूसरी बार देख लो। जापान की ही किसी ड्रेस की ट्रेडिशनल थीम पे बेस्ड है ये दोनों बंडल्स गाइस। इसमें जो मेल का बंडल अपने सामने देख लिया आपने, फीमेल का बंडल है भाई ये भी देख लो यार। ये दोनों ही बंडल गाइस हमें आने वाले नए इवेंट्स में काफ़ी जल्द देखने को मिलने वाले हैं। प्रोबेबली भाई ये आपको अलग अलग ही मिलेंगे, अगर साथ में मिलते हैं तो और अच्छा होगा यार। और साथ में आपको किसी वेब इवेंट के अंदर ही मिल सकता है। इसके बाद जो ये वाला देख रहे हो ना आप गाइस बंडल, ये दिवाली की थीम पे बेस्ड होने वाला है और पचानवे परसेंट या अट्ठानवे परसेंट तक मैं आपको बोल सकता हूँ कि आपको फ्री ही मिलेगा, क्योंकि पिछली बार ऐसा सेम बंडल हमें फ्री का दिया गया था लेकिन वो काफ़ी अलग था। मतलब इसका पूरा डिज़ाइन सेम था लेकिन इसका कलर वगैरह चेंज कर दिया था, उसका स्ट्रक्चर एक्चुअली सेम था, जो बेस होता है ना एक बंडल का वो सेम टू सेम था, तो उसी की ये कॉपी है लेकिन उससे काफ़ी अच्छा है देखने में और प्रोबेबली आपको फ्री का ही मिलने वाला है दिवाली के टाइम पे। इसके बाद भाई वेनम की थीम पे बेस्ड ये डॉक्टर का बंडल हमें देखने को मिलने वाला है। और भाई बताना ये डॉक्टर रेड बंडल आपको देखने में कैसा लगा यार। वैसे वेनम की थीम थी तो सोचा था काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें आने वाली है, बट यार वेनम की थीम में हर चीज़ को, जो पुरानी चीज़ थी एक्चुअली, जो पुराने आइटम्स थे उनके डिज़ाइन को रिसाइकिल कर दिया गया और भाई आपको ऐसे ही बंडल्स इस बार देखने को मिलने वाले हैं वेनम की थीम के। बाकी यार मैं हर चीज़ आपको दिखा चुका हूँ, वेनम के सारे आइटम्स जो हैं जितने रह गए हैं वो आपको कल या परसों की वीडियो में दिखा दूंगा। और गई जो हमारी golden M one double eight seven का इवेंट है ना वो भी आपको कल की वीडियो में दिखाने वाला हूँ मैं। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका था टोकन टावर इवेंट में आ रहा है कल, उसका पूरा प्रीव्यू आपको दिखाएंगे, टोकन टावर इवेंट में ही आ रहा है, कब आएगा या आगे बता देंगे यार। ये हमारा गाइस फीमेल का वही सेम बंडल होने वाला है, ठीक है। वो वाला मेल का था, ये वाला फीमेल का है और ये दोनों डिफरेंट है। ऐसा मत सोचना कि वही बंडल आप फीमेल पे पहना दोगे दोनों डिफरेंट है, दोनों डॉक्टर के ही बंडल है भाई। तो ये फीमेल का बंडल भी यार अच्छा खासा है देखने में, बट भाई ये यार वेनम की थीम थी तो थोड़ा ज़्यादा सोचा था। अब ये एक्शन भाई ये लोग देते हैं यार, ऐसा एनिमेशन टाइप का कोई एक्शन दिया जाता है वेनम का तो मज़ा आ जाता है, लेकिन ये तो बंडल का है जो कि किसी काम का नहीं एक्चुअली आपके लिए, सिर्फ लुक वाइज अच्छा लगता है। बट हाँ ये दोनों बंडल हैं वेनम के ही हैं और मेन बंडल्स है वेनम की थीम के। तो बताना भाई ये वाले दोनों बंडल्स आपको कैसे लगे यार डॉक्टर के। इसके बाद गाइज आपको दिखा देता हूँ मैं, ये जो बंडल आप देख रहे हो गाइज अपने सामने, ये हमारा I think यार कोबरा जैसा ही किसी थीम का बंडल है और मेल सरपेंट बंडल इस नाम है यार इस बंडल का। तो देख लो भाई आगे आपको यहाँ पे एक स्नेक का अफेक्ट आएगा, एक कोबरा का, इस सरपेंट कह सकते हो जो कि सांप ही बोलते हैं यार इसको, तो एक ही बात है। यहाँ पे आपको यार इसकी खोपड़ी पे एक सांप का इफेक्ट नजर आएगा, जहाँ पे आपको दो फैंग यानी डंक दिख रहे होंगे इसके मुंह के आगे। तो यार चश्मा भी इसका थोड़ा अजीब सा ही है, चंपू वाला चश्मा है पूरा, लेकिन भाई बंडल ठीक ठाक लगा मुझे देखने में। अब वही है भारी भारी सा बंडल है, देखते हैं कौन कौन पहनता है, किसको अच्छा लगता है यार। इसके बाद गाइज ये जो आप देख रहे हो गाइज ये हमें स्कार्फ देखने को मिलने वाला है काफ़ी जल्दी, ये बंडाना कह सकते हो आप, देखने को मिलने वाला है भाई। और इसकी जो थीम है भाई डेथ बाइट मास्क नाम से, ये हमें देखने को मिलेगा। और भाई बताना ये वाला मास्क आपको कैसा लगा देखने में।
यहाँ कुछ और नए आइटम्स आ रहे हैं यार हेड से रिलेटेड, तो आपको दिखा देता हूँ फटाफट से। ये सबसे पहला हमारा एक हेड होने वाला है बिल्कुल नई तरीके का। इसके बाद गाइस आप देखोगे ये हमारे एलाइट पास का एक पार्ट होने वाला है। एलाइट पास में सब जानते हैं जो हैट होते हैं उनके साथ साथ और भी कई सारे अलग अलग कलर के हैट आते हैं, प्रोबेबली एक ही आता है बट हो सकता है इस बार दो आ रहे हो, तो टोटल तीन हमारे हैट्स आ रहे हैं एक जैसे दिखने वाले लेकिन अलग अलग कलर के। यहाँ पर डॉल्फिन का भी एक हेड आपको नजर आएगा और साथ में एक क्यूट से एलिफेंट का हेड भी नजर आने वाला है। इसके बाद आपको फीमेल का ये हेयर स्टाइल भी दिखा देते हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, ऊपर में जो कान निकले ना मज़ा आ रहा है भाई। ये ऐसी चीज़ें मेल में क्यों नहीं आती भाई, एनिमे टाइप का पता है लड़कियों के टाइप का ही है बट आना चाहिए यार, लड़कों में भी आना चाहिए। यहाँ पे जानवर जैसा बना के दे देते हैं कुछ भी। ये हेलमेट गाइस हमें देखने को मिलने वाला है और ये हमारे ग्लासेस यानी चश्मा आपको देखने को मिलेगा। ये भी अलग अलग आइटम्स हैं यार, ये कोई एक बंडल के पार्ट्स नहीं है, अलग अलग चीज़ें हैं आपको देखने को मिलेंगी काफ़ी जल्द अपडेट के अंदर इस मास्क के साथ। गाइस हमारा इंडिया चैंपियनशिप टूर्नामेंट के टाइम पे भी आपको ढेर सारे एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स देखने को मिलने वाला है, जैसे कि अवतार और बैनर आपको मिलेगा टोकन से एक्सचेंज करने पे। साथ में गाइस आपको ये वाला लूट बॉक्स का स्किन भी मिलने वाला है बिल्कुल फोकट यानी फ्री का, सिर्फ आपको टोकन कलेक्ट करके एक्सचेंज कर लेना है यार, वो भी 17 से इवेंट स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद भाई आपको ये वाला मेल का बंडल देखने को मिलने वाला है और ये भी बिल्कुल फ्री का ही होगा आपके लिए, जैसे कि मैंने बताया एक्सचेंज करने पर सब कुछ मिल रहा है। इसके साथ गाइस एक चीज़ और है गाइस, हमारा ये स्काइलर कैरेक्टर, इसके साथ साथ इमोट एम फोर ए वन की लेजेंडरी स्किन जिसके एट्रीब्यूट्स टॉप क्लास हैं और साथ में ये बीस्ट ऑन पेट आपको नजर आने वाला है। चारों ही चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। इमोट हमें ऑलरेडी एक बार फ्री का मिल चुका है एफ एफ आई सी के टाइम पे। एम फोर ए वन की ये स्किन भी, गन की स्किन हमें फ्री के मिली थी। Skyler character guys I think यार कभी फ्री का नहीं आया है और इसके साथ साथ गाइज आपको ये बीस्टोन पेट जो है वो भी फ्री का नहीं मिला है देखने को, अगर मिला भी होगा तो मेरे को इतना ध्यान नहीं है, पर हाँ अगर आपके पास नहीं है, ये मैं ये नहीं कह रहा भाई नहीं मिला, ये छोड़ो, ये सब छोड़ो यार, अगर आपके पास नहीं है, इनमें से कुछ भी नहीं है, तो फिर आप अपनी चॉइस से एक्सचेंज कर सकते हो, वरना मेरे हिसाब से चारों ही चीज़ें अपनी कैटेगरी में बेस्ट हैं। कैरेक्टर, पेट और एम फोर ए वन की स्किन, ये तीनों ही काफ़ी अच्छे हैं यार। तो सोच समझ के एक बार डिसाइड कर लेना कि आपको यहाँ पे क्या चाहिए। और जो बैनर आप ऊपर देख रहे हो ऑफिशियल बैनर है इंडिया चैंपियनशिप के फाइनल का, जो कि 17 अक्टूबर को होने वाला है शाम को 6 बजे। तो इसका फाइनल देखना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि आपको यहाँ पे यार 4 लाख की वॉचिंग कंप्लीट करनी है, यानी 400 के की जो लाइव वॉचिंग है वो यहाँ पे होनी चाहिए चैनल पे, अगर आपको भाई ये सभी चीज़ें चाहिए। प्लस यहाँ पे कस्टम रूम कार्ड है या क्या है ये नेम चेंज कार्ड, कुछ भी हो सकता है। साथ में मैक का स्किन है और नीचे भाई गाड़ी की एक स्किन देख रहे होगे, वो फोर व्हीलर वाली टू सीटर की स्किन हमारी। ये सभी चीज़ें गाइस आपको देखने को तभी मिलेंगी जब आप यहाँ पे वॉचिंग का जो माइलस्टोन है वो कंप्लीट कर दोगे, और ये सारे माइलस्टोन ही रिवॉर्ड्स हैं, इतना याद रखना यार।
अब यार तुम लोग बिल्कुल पीछा पकड़े थे इतने महीनों से, मतलब 2-3 महीनों से मैं देख रहा हूँ एक ही कमेंट आता है, ड्रैको ए के, ड्रैगन ए के हमारे रिटर्न में कब देखने को मिलेगी, कौन सी ईवो गन गाइस आपको इन दोनों गन्स में से चाहिए, ये आपको खुद डिसाइड करना होगा। और I think यार अभी तक तो वोटिंग हो भी गई होगी, अगर चल रही है जाके आप वोट कर सकते हो FREE FIRE के InstaGram पेज पर। और हाँ, हमें भी फॉलो कर देना InstaGram पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है, फटाफट से जाओ और फॉलो कर दो। 35,000 फॉलोअर्स हमारे कंप्लीट करवा दो यार फटाफट से जाके, जो भी InstaGram यूज़ करता है और हमें फॉलो नहीं किया है तो। यहाँ पे भाई ये दोनों ही ईवो गन्स में से कोई ना कोई एक ईवो गन आपको देखने को मिलेगी। और भाई I think सबसे ज़्यादा वोट यहाँ पे ड्रैगन ए के यानी draco AK को ही मिला है, तो आपको ये एक एक ही गन ही मिलने वाली काफ़ी जल्द। तो डायमंड बटोरना अभी स्टार्ट कर दो, क्योंकि भाई अगर आपको ये गन चाहिए और निकाल के एटलीस्ट रख ही लो, बाद में अपग्रेड करते रहना धीरे धीरे टोकन जो आपको मिलते हैं क्रेट्स वगैरह में, जहाँ से भी किसी भी इवेंट से, ज़रूरी नहीं आप अपने 10-15 हज़ार डायमंड इसमें लगा दो तो ही आपको ये पूरी मैक्स अपग्रेडेड गन मिलेगी। हाँ पुरानी है, काफ़ी है, काफ़ी लोगों के पास टोकन भी होंगे लेकिन गन नहीं होगी, तो जिनके पास गन नहीं है वो इसे निकाल सकता है। और प्रोबेबली फेडेड व्हील के अंदर ही इस गन को आना चाहिए यार रिटर्न इवेंट के अंदर। तो भाई यहाँ पे यार ए के और स्कार दो ऑप्शन थे, ए के को सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं। बाकी यार आप बताना कि अगर आपको इन दोनों गन्स में से कोई एक गन चाहिए होती या अभी चाहिए होगी तो कौन सी गन आपको इसमें चाहिए, किस गन को वोट करोगे सबसे ज़्यादा। और यार ये फाइनल न्यूज़ है, ऑफिशियल न्यूज़ है, आपको इन दोनों गन्स में से एक ना एक गन और 99% मान लो कि आपको ये draco AK ही देखने को मिलने वाली है।
और हाँ यार डेट वगैरह अगर आपको जानना है तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि कंफर्म नहीं होती तभी मैं आपको नहीं बताता, वरना अब तक बता चुका होता। जो ऊपर आप बंडल देख रहे हो, येस ये वाला बंडल आया था हमारे इनक्यूबेटर के अंदर, लेकिन अभी आपको ये इनक्यूबेटर के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि गरेना का पेट इतना खाली था कि पूरा पूरा इनक्यूबेटर इन्होंने उठा के खा लिया और वे 5 दिन पहले ही इनक्यूबेटर एकदम सफा चट कर दिया। तो कहाँ गया हमारा इनक्यूबेटर गाइज, अभी सब यही सोच रहे हैं। बता देता हूँ, इनक्यूबेटर जो हमारा आया था उसमें जो आर्कटिक ब्लू बंडल आया था, साथ में जो फीमेल वाला जो बंडल आया था आर्कटिक ब्लू की ही थीम का, वो एक ग्लिच था जो कि गरेना ने क्लेम किया है। लेकिन भाई देख लो अब आप यहाँ पे सीन क्या है, ये ग्लिच नहीं हो सकता यार, कैसे हो सकता है भाई? मतलब चार बंडल आप इनक्यूबेटर में दे रहे हो, वो भी पहली बार ऐसा हो रहा है। पहली बार ऐसा हुआ कि इन लोगों ने पोकर एम पी फोर्टी दी और वो भी एक ब्लू प्रिंट में। भाई ये कौन सा ग्लिच है भाई, कौन से नशे किए थे इन लोगों ने, भगवान जाने। लेकिन भाई ऐसा हुआ है। अभी जो आर्कटिक ब्लू बंडल आया था, काफ़ी लोग यही सोच रहे हैं कि गया कहाँ या आएगा कि नहीं आएगा। तो भाई दोबारा हमें वो इनक्यूबेटर के अंदर नहीं देखने को मिलने वाला है। लेकिन इनको देना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी गलत चीज़ है कि जो यार पहले निकाल लिया निकाल लिया, उसके बाद भाई आप ऐसे इवेंट ला रहे हो जिसमें मतलब इनको खुद ही नहीं पता कि ये कर क्या रहे हैं यार। आर्कटिक ब्लू बंडल दे दिया, वो भी ग्लिच बोल के, ऐसा गरेना ने खुद क्लेम किया है।
तो I think यार जितनी चांसेस बनती हैं वो इनक्यूबेटर वापस तो आएगा, लेकिन उसमें जो आर्कटिक ब्लू बंडल था वो देखने को नहीं मिलेगा। इनक्यूबेटर वाले ही जितने बंडल थे वही हमें दोबारा से गरेना की तरफ से मिलने वाले हैं। अब देखते हैं भाई गरेना का फाइनल स्टेप क्या होता है, क्या ये सच में ग्लिच था या इनसे इतनी बड़ी गलती हो गई कि इन्होंने आर्कटिक ब्लू बंडल दे दिया, साथ में पोकर एम पी फोर्टी दे दी, और आगे जाके भाई पता नहीं क्या भरोसा क्या आ जाए। तो भाई अगर आता है एकदम रिसेंटली ऐसे कोई भी इवेंट आता है और आपको लगता है भाई ये रेयर आइटम कैसे आ गया, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि अगली बार से गलती मत करना, निकाल लेना। अब बाद में डिस्काउंट इवेंट आता है तो वो अलग बात है, लेकिन ऐसे पछताने से तो अच्छा ही है। जिन्होंने भाई पोकर निकाल ली, वन ऑफ the luckiest बंदे होंगे जिन्होंने ऐसा किया यार। तो आप सोच सकते हो कि कहाँ तक भाई गरेना से गलती हो सकती है। अब हम नहीं कह रहे भाई कि गलती नहीं हो सकती, किसी से भी हो सकती है, पर भाई दो दो गलतियाँ एक बार में बहुत गलत चीज़ है यार। इतना बड़ा गेम है, थोड़ा बहुत तो इनको यार ध्यान रखना चाहिए कि मतलब यार ऑडियंस को मालूम तो हो कि कब से कब तक ये वाला इवेंट चलने वाला है, कि आया और एकदम से खा गए, उसको पता ही नहीं चला कहाँ गया भाई, गरेना का ब्लैक होल है निकल लिया। तो भाई यार ऐसे करके हमारा ये जो इनक्यूबेटर है गायब हो चुका है, वापस आएगा तो उसमें आर्कटिक ब्लू आपको प्रोबेबली देखने को नहीं मिलेगा। ये हमारे आज के अपडेट्स थे और जितने अपडेट मैंने आपको दिए उम्मीद है पसंद आए होंगे। और इस पर थोड़ा सा गुस्सा आया होगा, गुस्सा यहाँ मत निकालना भाई, गरेना मत निकालो, आ, हम तो बस आपको अपडेट्स देते हैं। तो आज के लिए गाइज बस इतना ही। Subscribe कर देना, Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर देना, लाइक मार देना और शेयर कर देना इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी हो तो। गरेना काफ़ी अच्छे इवेंट ला रहा है इस बार, लेकिन ये जो गलतियां हैं ना पूरा मतलब पर्दा डाल देती हैं ऐसे, और इन गलतियों पे ध्यान देना चाहिए। और ये बिल्कुल सही बात है यार, चाहे मैं बोलूँ, चाहे कोई छोटा यूट्यूबर बोले, चाहे कोई मेरे से बड़ा यूट्यूबर बोले, बात सही है तो सही है। आज के लिए बस इतना ही guys, take care, bye bye, मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में।